Welcome friends in health rainbow. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे अश्वगंधा के बारे में, जिसको इंग्लिश में इंडियन जिनसेंग या विंटर चेरी के नाम से जानते हैं। हम बात करेंगे कि अश्वगंधा में क्या होता है। तो अश्वगंधा के अंदर कैल्शियम होता है, आयरन है, पोटेशियम है, नियासिन है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, उसके अलावा फास्फोरस वगैरह होता है। साथ साथ में इसके अंदर बहुत सारे स्टेरॉइड्स और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जिसके बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे। आइए बात करते हैं कि अश्वगंधा किन बीमारियों में खाएं और अश्वगंधा खाने के क्या फ़ायदे होते हैं। तो अश्वगंधा के अंदर एंटीऑक्सीडेंट और स्टेरॉइड भरपूर मात्रा में होते हैं, जिससे क्या होता है, रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ती है, इंसान बार बार बीमार नहीं होता है, सर्दी खांसी जुकाम वगैरह नहीं होता है। दूसरा, इसका जो पुरुषों में बहुत ज़्यादा महत्व है, पुरुषों में इनफर्टिलिटी की समस्या दूर होती है। साथ साथ में पुरुषों में क्या होता है, सेक्स पावर बढ़ती है। उसके अलावा जो इरेक्टाइल डिसफंक्शन की समस्या खत्म होती है तथा सेक्स पावर लंबे समय तक चलती है। उसके अलावा पुरुषों में ये जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन होते हैं, जो स्पर्म बनाने में मदद करते हैं, शुक्राणु बनाने में मदद करते हैं, उनको इम्प्रूव करता है, जिससे क्या होता है, आगे चल के फर्टिलिटी लेवल इम्प्रूव होता है। साथ साथ में अश्वगंधा क्या करता है, मेमोरी पावर को भी बढ़ाता है, मेमोरी सेल्स को इंक्रीज करता है, जिससे क्या होता है कि व्यक्ति को जो डिप्रेशन, चिंता वगैरह समस्या दूर होती है, स्ट्रेस कम होती है और उसको अच्छी नींद आती है। उसके अलावा अश्वगंधा का जो रोल है, शरीर से सूजन सूजन को कम करता है, वेट लॉस को बढ़ावा देता है, मतलब जिन लोगों का वेट बढ़ा हुआ उनको इसके खाने से भी फ़ायदा होता है। साथ साथ में जैसा हमने बात करी, सूजन कम होती है शरीर की, तो इससे क्या होता है, हड्डियां जो होती हैं मजबूत हो जाती हैं। उसके अलावा कॉर्टिसोल हार्मोन के लेवल को भी बढ़ाता है और साथ साथ में कोलेस्ट्रॉल जो होता है, एलडीएल कोलेस्ट्रॉल, मतलब जो खराब कोलेस्ट्रॉल होता है, उसके लेवल को ये कम करता है। इससे क्या होता है, हार्ट इंप्रूव होता है। उसके अलावा अश्वगंधा का जो होता है, इसके अंदर एंटी कैंसरस प्रॉपर्टीज़ होती हैं, कैंसर को ख़त्म करती हैं। ये एक बहुत ही नोन है एंटी कैंसर ड्रग के नाम से भी। उसके अलावा यदि हम बात करें अश्वगंधा किसे नहीं लेना चाहिए, किन लोगों को अश्वगंधा ज़्यादा नहीं लेनी चाहिए, तो प्रेग्नेंट लेडीज़ या जो ब्रेस्ट फीडिंग या स्तनपान कराने वाली महिलाएं हैं, उनको इसका सेवन नहीं करना चाहिए। उसके अलावा जिन लोगों में हाई ब्लड प्रेशर, अधिक बीपी की प्रॉब्लम है, उनको भी ये डॉक्टर की सलाह से ही लेनी चाहिए, अदरवाइज़ अवॉइड करनी चाहिए। उसके अलावा जिन लोगों को ऑटो इम्यून बीमारी है, ऑटो इम्यून थायराइड बीमारी है, उनको भी इसको अवॉइड करनी चाहिए। साथ साथ में यदि किसी के पेट में अल्सर है तो उनको भी ये नहीं लेनी चाहिए। यदि हम बात करें एक दिन में कितनी अश्वगंधा खा सकते हैं, कितने ग्राम, तो दो से चार ग्राम तक आप खा सकते हैं। यदि हम बात करें ज़्यादा अश्वगंधा खाने से क्या होगा, तो उसमें क्या होगा, आपको उल्टी वगैरह हो सकती है, घबराहट हो सकती है, उसके अलावा आपको थकान रह सकती है, कमज़ोरी रह सकती है, शरीर में बदन दर्द वगैरह रह सकता है। उसके अलावा आपको बुखार वगैरह भी आ सकता है, क्योंकि ये ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ा देता है।
यदि हम बात करें अश्वगंधा कैसे खाएं, तो ज़्यादातर लोगों को ये होना होता है कैसे खाएं। तो अश्वगंधा के जो होते हैं, आप जड़ी बूटी ना लेकर अश्वगंधा का मार्केट में पाउडर आते हैं, आप उसके पाउडर या चूर्ण वगैरह आते हैं वो आप ले सकते हैं और उसको दो से चार ग्राम रोज़ाना खा सकते हैं। उसके अलावा अश्वगंधा के कैप्सूल्स आते हैं, उसके अलावा अश्वगंधा की टी आती है, चाय आती है, अश्वगंधा के जूसेस मार्केट में अवेलेबल हैं, आप वो भी ले सकते हैं। आपको लेना कैसे है, जो कैप्सूल और चूर्ण उसको आप दूध में डाल के ले सकते हैं, आ, उसको आप पानी के साथ खा सकते हैं या घी वगैरह में आप मिलाकर अश्वगंधा का चूर्ण वगैरह भी खा सकते हैं। उसके अलावा अश्वगंधा जो है आप चूर्ण की बॉल बना सकते हैं या फिर अश्वगंधा आप कोई पाउडर लड्डू वगैरह घर में बना रहे हैं उसमें थोड़ी मात्रा में डाल सकते हैं आ, बनने के बाद में। आ, यदि हम बात करें अश्वगंधा किस समय खाने से ज़्यादा फ़ायदा होता है, तो अश्वगंधा का जो सेवन है वो रात को समय सोने से पहले अगर आप करते हैं तो ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसका क्या है कि आपको अच्छी तरीके से नींद आएगी। यदि हम बात करें अश्वगंधा दिन में कितने दिन तक खाना चाहिए और कौन से मौसम में खाना चाहिए, तो अश्वगंधा जैसे हमने बात करी दो से चार ग्राम होता है, वो आप सुबह शाम खा सकते हैं, बट शाम को बेटर होता है। सर्दियों में चार महीने तक आप सेवन कर सकते हैं। गर्मियों में इसको ज़्यादा ना लें, सर्दियों में ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है क्योंकि ये गर्म इसकी तासीर होती है। तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें। This thank you very much for watching Healths Rainbow.